तो उस टाइम में बच्चा बीमार हो जाता है या किसी की तबीयत खराब हो जाती है तो हमारे को डॉक्टर के पास जाने के लिए जब तक रास्ता देखना पड़ता है जब तक वहाँ से पानी नहीं जाता है, क्योंकि बाइक लेकर हम जा नहीं सकते। मर्सिडीज और फॉर्चूनर हमारे पास है नहीं है कि हम उनमें से जो है जाकर ही गुजारा करेंगे।
नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं यूसुफ अली, आप देख रहे हैं SaifNewsLive। आइए नजर डालते हैं आज की खास खबर पर। इस समय हम खड़े हैं नालासोपारा वेस्ट के डांगे कॉम्प्लेक्स और समेलपाड़ा के सामने के जगह में, जहां आप देख सकते हैं कि यहां के रहवासियों को काफ़ी तकलीफें हैं, काफ़ी परेशानियां हैं और इन रहवासियों से हम मुलाकात करेंगे। उसके पहले आपको इनकी तकलीफें क्या है उसके बारे में बताएं अगर, तो आप देख सकते हैं हमारे पीछे बैकग्राउंड में आपको काफ़ी सारा पानी दिखाई देगा। तो ये पानी देखकर कहीं ना कहीं हमारे मन में ये एक विचार आता है कि क्या ये बारिश का पानी है, क्या इस समय बरसात का मौसम है। तो आपको क्लियर कर दूं कि ये अभी जनवरी का महीना है और किसी तरह की बारिश नहीं हो रही है, ना ही है कुछ ऐसा बिना मौसम की बारिश हुई है। लेकिन अगर यहाँ बारिश अगर हुई है तो वो है प्रशासन की नाकामी की बारिश। अब प्रशासन की नाकामी की बारिश मैं क्यों बता रहा हूँ, तो ये दरअसल ये जो पानी है ये इन सोसाइटियों में से निकलने वाला गटर का पानी है जो आसपास की सोसाइटियों से निकलता है और रोड पे बहता है। अब इसमें सवाल ये पैदा होता है कि जहाँ कहीं इस तरह की सोसाइटी हो वहाँ ड्रेनेज सिस्टम होना चाहिए, लेकिन vasaivirar की एक विडंबना है कि vasaivirar में ड्रेनेज सिस्टम ही नहीं है। vasaivirar का काफ़ी बेहाल है, कहीं पे भी आप चले जाओ vasaivirar में तो प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम नहीं है और यही समस्या यहाँ पर भी है। ड्रेनेज सिस्टम नहीं होने की वजह से इन पूरी सभी सोसाइटियों का पानी यहाँ आकर जमा होता है। अब जो सोसाइटी उस तरफ है वहाँ के लोगों को सिर्फ ये समस्या हो रही है कि उनका पानी नहीं निकल रहा है, लेकिन कुछ सोसाइटियाँ यहाँ पीछे की तरफ है, यहाँ एक कॉलेज है, वहाँ के लोगों को ये समस्या हो गई कि उनको आने का रास्ता तक नहीं है। ये रास्ता पूरा जाम है, इस रास्ते में पानी में से चलकर आना पड़ता है। जैसा आपने अभी देखा है बैकग्राउंड में गाड़ी भी आई तो किस तरह से पानी में आई है। तो इन लोगों को यहाँ इस पानी से चलकर जाना पड़ता है। छोटे छोटे बच्चे स्कूल जाते हैं, यही समस्या है। और ये पानी गटर का है, मैंने पहले ही बताया, तो गटर का पानी होने की वजह से इस पानी से मच्छर पनपते हैं, बीमारियां होती है और इस पूरे सब चीज़ों पर प्रशासन का बिल्कुल ही लक्ष्य नहीं है। अब हमने ये कहा कि प्रशासन का लक्ष्य नहीं है, ये किस आधार पर कहा, तो ये हम अपनी मर्जी से नहीं कह रहे हैं, ये हम कह रहे हैं यहाँ के लोगों का ऐसा कहना है कि उन्होंने बार बार, एक बार नहीं कई बार प्रशासन से इसकी शिकायतें की है और लिखित में तक प्रशासन को इन्होंने इंटीमेट दिया, इंटीमेट किया है। उसके बावजूद vasaivirar महानगर पालिका प्रशासन जो कि करोड़ करोड़ों रुपया टैक्स वसूली करता है, इस घर पट्टी के नाम पर, यहाँ इम्यूनिटी देने के नाम पर उन्होंने एक गटर तक का यहाँ बंदोबस्त इन लोगों के नहीं लिए नहीं किया। मैं अपनी बात खत्म करूँ और इन लोगों से आपकी मुलाकात कराऊं उसके पहले एक और चीज़ मेंशन करना चाहूँगा। आप लाइट के बिजली के थंबे भी देख सकते हैं, ये थंबे महानगर पालिका द्वारा लगवाए गए हैं और किसी समय में यहाँ बिजली थी, लेकिन जब पानी भरना शुरू हुआ तो कहीं करंट न दौड़े, इसके लिए इनमें से बिजली काट दी गई। यानी कि ये पानी भर रहा है और करंट नहीं दौड़े, कोई हादसा नहीं हो जाए, इसके लिए बिजली काटी गई है, लेकिन पानी को निकालने की व्यवस्था नहीं की गई है। तो चलते हैं, सीधे बात करते हैं यहाँ के लोगों से, क्या कुछ उनका कहना है। सर आपका नाम?
मेरा नाम गुलजार एच कसाना।
गुलजार सर, क्या समस्या है आप लोग को, आप यहाँ क्यों इकट्ठे हुए?
सर हमारी समस्या ये है कि हम यहाँ पर कुछ दिसंबर 10 दिसंबर से पानी भरना शुरू हुआ था और इसकी जानकारी जब पानी भरना शुरू हुआ तो इसकी जानकारी हमने नगर पालिका को दिया और नगर पालिका के अधिकारियों को भी इसके बारे में बताया कि ये ये हमारी समस्या है, इस तरीके से गटर का पानी हमारे रास्ते पे आ गया है। ये पानी आया कहाँ से? ये पीछे की बिल्डिंगों का, सोसाइटियों का, जो आजू बाजू की सोसाइटी है उनका जो है पानी जमा होता है और ये गंदा पानी है क्योंकि यहाँ पर गटर वगैरह का कोई सिस्टम नहीं है। गटर नगर पालिका ने यहाँ बनाए हुए नहीं है। ये जहाँ पर हम खड़े हैं ये रोड है 40 मीटर का डीपी रोड, 40 मीटर का डीपी रोड है। इसके अलावा इसका जो है ये जो आजू बाजू के प्लॉट हैं इसके भी हैंडवर्क जो है ये न, इसको किए हुए हैं, नगर पालिका को किए हुए हैं। उसके सात बारह वगैरह जो है हमारे हाथ में ये मौजूद है। ये पीछे जो है कॉलेज बन रहा है, डिग्री कॉलेज, 5 माले का डिग्री कॉलेज है। बाजू में न्यू ऑर्चिड स्कूल है, पीछे जो है वो सीक्रेट आर्ट स्कूल है, दूसरे स्कूल है। और यहाँ से जो है ये पानी इस तरीके से तैर कर हमारे को टॉयलेट के पानी में से पिछले एक महीने से हम लोग चल रहे हैं। यहाँ पर गुजरने के ये जो दलदल आप देख रहे हैं, क्योंकि रास्ता नहीं है तो ये दलदल में से लेडीज़ को, बच्चों को स्कूल जाने के लिए बहुत समस्या हो रही है। यहाँ तक कि लेडीज़ को स्कूल के में छोड़ने के लिए बच्चों को बैग कंधे पे उठाना पड़ता है, एक साइड में जो है दूसरे बच्चों को कंधे लेना पड़ता है। इस तरीके से हमारी समस्या है। हमने जो है उनको सब डे वन से जो है उनको लेटर दे रहे हैं और इस समस्या के बारे में बता रहे हैं। हमने जो है प्रदीप जी से और अजिंक्य अजिंक्य जी से, सुरेश पाटिल जी से, रमेश मनाले जी से और दुर्वेशी जी से और इसके अलावा जो है वो अपने हाँ जो यहाँ के इंचार्ज हैं जिनके इसमें ये आता है सूर्यवंशी जी, उनको, इन सब को जो है हम बारी बारी मिल चुके हैं। नगर पालिका में बात हो चुकी है, सब अर्जी दे चुके हैं। लास्ट हम यहाँ तक हमारी तकलीफ पहुँच गई कि हमने 9 तारीख को एक मोर्चा रखा है, जिसका लेटर भी हमने कल पुलिस चौकी में और नगर पालिका में दिया है कि हमारी समस्या का हल नहीं होगा तो हम जो है आ, मोर्चा लेकर जाएंगे, फिर भी हल नहीं हुआ तो हम अनशन करने वाले हैं महानगर पालिका में, विरार में और जो है कलेक्टर ऑफिस पालघर में। तो क्यों
आपका ये मोर्चा कहाँ से कहाँ तक निकलेगा?
हमारा मोर्चा यहाँ से जो सोसाइटी है यहाँ से निकलेगा, विरार महानगर पालिका में जाएगा।
अच्छा, ये जो पीछे की सोसाइटी है, आपके साथ जो लोग खड़े हैं उसमें पीछे की सोसाइटी के लोग भी है या आप कहाँ से, कहाँ के रहने वाले हैं?
हम्म देखो, मैं हमारी जो बिल्डिंग है आगे 10 माले का टावर है, 100 फ्लैट हैं उसके अंदर। हम आगे साई संगम में रहते हैं। यहाँ करारी टावर, डांगे complex, royal pump, M M N, Alvia building और जो पीछे पूनम बिल्डिंग है, सब लोग खड़े हैं। सब सोसाइटी के जो है ये चेयरमैन, सेक्रेटरी वगैरह सब लोग खड़े हैं आपके साथ में, क्योंकि एरिया का हमारा समस्या ये पानी का, गटर का पानी जो अभी बह रहा है, ये बारिश में क्या होएगा, हम यहाँ बारिश के टाइम में फंस जाते हैं, क्योंकि यहाँ सिकरट आर्ट के पास से भी निकला नहीं जा सकता है और वहाँ कॉम्प्लेक्स के कोने से भी निकला नहीं जा सकता है। तो कभी भी बारिश होएगी तो हमको लोग को फंस जाना पड़ता है। अभी ये पिछली जो बारिश गुजरी है इसमें एक आदमी का इंतकाल हो गया था, उसका हमको अंतिम संस्कार करने के लिए, क्योंकि दोनों तरफ से पानी भरा हुआ था, उसको तैरा कर हम जा नहीं सकते थे मैयत को, तो हमारे को दो दिन के बाद उसको जो है दफनाना पड़ा। ऐसी सिचुएशन जो है हमारे सामने बारिश में हो जाती है। और नगर पालिका को हम बोल रहे हैं, अभी देखो पीछे डंपिंग देखेंगे आप, प्लॉट में डंपिंग हो रही है और ये पानी पूरा फैलाव कर दे रहा है। जब ये जनवरी में ये हाल है तो हमारा जो है बारिश के टाइम में जून जुलाई अगस्त में क्या हाल होएगा ये आप बेहतर जान सकते हैं। और नगर पालिका का बार बार हर डिपार्टमेंट को, अगर हम हेल्थ वालों को बोलते हैं कि मच्छर हो रहे हैं यहाँ, आप शाम के टाइम में यहाँ खड़े रहकर एक मिनट दिखा दें, तो आप वो नगर पालिका के अधिकारी दिखा दें, क्योंकि यहाँ मुंह नहीं खोल सकते, बात नहीं कर सकते, इतने मच्छर मुंह के अंदर जाते हैं। और इसके अलावा जो है दूसरे ये जरासीम देखेंगे आप, इस तरीके से हेल्थ डिपार्टमेंट वाले बोलते हैं कि ये बांधकाम वालों का काम है, बांधकाम वाले बोलते हैं कि ये टाउन प्लानिंग वालों का काम है। मेरा एक सवाल है सर इन नगर पालिका वालों से कि जब आपने सीसी दिया, इस एरिया में एक भी बिल्डिंग जो है वो अनलीगल नहीं है, सब बिल्डिंग को ओसी सीसी दिया गया हुआ है, तो आपने सीसी दिया तो आपके पास कुछ प्लान था जिस प्लान पे आपने सीसी दिया, उसके बाद सब बिल्डिंगों के पास ओसी है, तो आपने गटर चेक किया कि भाई गटर कहाँ से है, रास्ता कहाँ से है? ये इस हालत में हमारी रोड पे लाइट भी नहीं होती है।
मतलब आपका कहना ऐसा है कि बिल्डर बिल्डिंग बना के निकल जाता है, लेकिन परेशानी
आज नोटिस दे रहे हैं जिन सोसाइटियों के ये पानी जमा हो रहे हैं, उन सोसाइटियों को ये नोटिस दे रहे हैं कि आपके सोसाइटी का पानी ले लो। वो कहाँ घर में उसको जमा करके रखेंगे क्या? आपने सीसी दिया है, ओसी दिया है, और ये जो जो भी ये एरिया है ये हैंडवर्क है नगर पालिका को, उसके सात बारह पेपर प्लान मेरे हाथ में है, तो उसके बाद उनको किस चीज़ की रुकावट है? ये new ये जो पानी अभी जहाँ जमा हुआ है ये न्यू ऑर्चिड स्कूल के ग्राउंड में जमा होता था, वहाँ उन्होंने डंपिंग किया और इस तरफ आ गए। नगर पालिका के अधिकारी अपने आप को इतना माजूर बता रहे हैं कि उनके बस की कोई बात ही नहीं है, जबकि उनके पास सब राइट्स हैं। और यहाँ पर जितने भी रास्ते बने हुए हैं नालासोपारा के अंदर, सब हैंडवर्क होकर नहीं बने हुए। आप श्री प्रस्ता को देख लेंगे, ईस्ट में देख लेंगे, वेस्ट के और रास्तों को देखेंगे तो बहुत सारी जगहों में बगैर हैंडवर्क लिए हुए भी रास्ते बने हैं। लेकिन यहाँ हमारे यहाँ पांच स्कूल हैं। जब स्कूल छूटती है, न्यू ऑर्चिड स्कूल जब छूटती है, उसके अंदर मेरे ख्याल से 400-500 बच्चे पढ़ते हैं। वो स्कूल जब छूटती है तो वहाँ पर साढ़े बारह बजे, साढ़े पाँच बजे बाहर निकला नहीं जा सकता, इतने बच्चे रहते हैं, लेडीज आती हैं, और रास्ते में बारिश के टाइम में ये सब लबालब रहता है, भरा हुआ रहता है, तो आप बाहर नहीं जा सकते उस तरफ क्योंकि रास्ता छोटा है।
ठीक है। और इस तरफ अगर बारिश के टाइम में हम देखेंगे तो हम लोग पानी में तैरते रहते हैं। हमारी कोई समस्या, अगर कोई उस टाइम में बच्चा बीमार हो जाता है या किसी की तबीयत खराब हो जाती है तो हमारे को डॉक्टर के पास जाने के लिए जब तक रास्ता देखना पड़ता है जब तक वहाँ से पानी नहीं जाता है, क्योंकि बाइक लेकर हम जा नहीं सकते। मर्सिडीज और फॉर्चूनर हमारे पास है नहीं है कि हम उनमें से जो है जाकर ही गुजारा करेंगे। नगर पालिका का यहाँ से घर पट्टी ले रही है, टैक्स पट्टी हर तरह की ले रही है, पानी पट्टी हम दे रहे हैं, फिर भी इतना, इतनी लापरवाही क्यों नगर पालिका की? अभी हम आपको एक और बात बताते हैं, नगर पालिका कितनी लाचार है और हम क्या कर सकते हैं, नगर पालिका क्या कर सकती है। देखिए ये पानी में से तो लोग चल नहीं पाएंगे। अभी हमने नगर पालिका को रो रो कर जब वो नहीं हमारी बात सुन रहे हैं तो ये देखिए ये रेबिट जो है बाहर से मंगा रहे हैं हम लोग अपने पैसे से, बाहर से दूसरी बिल्डिंगों से रेबिट मंगाकर, क्योंकि यहाँ लोग गिर रहे हैं, एक्सीडेंट हुआ है, यहाँ पर आदमी का हाथ फ्रैक्चर हुआ है, एक आदमी बेचारा गरीब गुरबा है, वो घर की रोजी रोटी कमाने के लिए गया है, रात में जब वो आकर यहाँ हाथ तोड़कर टांग तोड़कर ले लेगा, उसके घर फैमिली का क्या हाल होएगा। अभी आपके सामने देखो, इनके पास इतना भी सोल्यूशन नहीं है नगर पालिका के पास कि तुम चलने के लिए किधर से चलोगे। चलो हम कुछ रेबिट का डाल देते हैं या कोई रास्ता बना देते हैं। ये गाड़ी अभी खाली हो रही है, बाहर से हमने मंगाया, उसके अंदर रेबिट मंगाया है, ये हम यहाँ डालकर अभी जो है रात भर के लिए कैसा हम लोग चल सकते हैं या क्या कर सकते हैं, फैमिली बच्चे कैसे स्कूल आए जाएंगे, ये हम हमारी लेवल पे हमारी हैसियत से हम ये सोल्यूशन निकाल रहे हैं इसका।
और कौन? आपका नाम?
तरन्नुम
आपको किस तरह से क्या दिक्कतें पेश आती है, एक औरत होने के नाते आप क्या क्या कहना चाहेंगे?
लेडीज का तो काम है रोज बच्चों को स्कूल लेके आना, लेके जाना, बाजार वगैरह लेके आना। तो एक महीने से हम लोगों को बहुत परेशानी का सामना करना पड़ा इस पानी की वजह से। गंदा पानी है, आप जो पीछे देख रहे हो ये सब गंदा पानी है, नाले का पानी। तो बस आपसे यही गुजारिश है कि बस इसका सोल्यूशन निकालिए।
ना, आपका क्या नाम है?
मेरा नाम टीना सेठिया है।
हाँ, आप
तीन हाँ, मेरे को भी यही प्रॉब्लम हो रही है। सुबह सुबह बच्चों को लेके जाने के टाइम पर इतना पानी गिर रहा है, पानी लग, भरा हुआ रहता है, गाड़ी से कहीं स्लिप हो गए, कुछ हो गया बच्चों को, तो फिर किसकी जिम्मेदारी होगी वो? हमको कितने साई संगम अपार्टमेंट में।
रहते कहाँ हैं आप? आ, क्या मांगे आप?
बस ये रोड बराबर अच्छे से कर दो। बच्चे, बच्चे अकेले जाते हैं, कहीं कुछ हो गया, गिर गए, और हमको मंदिर जाने के लिए कितना प्रॉब्लम होता है, मंदिर भी इतना लंबा है, अभी गाड़ी निकाल भी नहीं पा रहे, इतना पानी भरा हुआ है।
आ, यहाँ आपको किस तरह की दिक्कतें हैं, क्या है?
मैं नज़दीक की ही सोसाइटी में रहता हूँ। सब सोसाइटी यहाँ पे सफ़र कर रही है गंदगी की वजह से और कोई भी सॉल्यूशन नहीं दिख रहा है। नगर पालिका की तरफ से कोई भी हेल्प नहीं हो रही है। मच्छर इतने हैं यहाँ पे कि बच्चे बीमार हो रहे हैं, बच्चों को स्कूल भेजने में प्रॉब्लम हो रहा है और बच्चों को बिना मतलब किसी गाइडेंस के नीचे उतार ही नहीं सकते। तो यहाँ पे नगर पालिका की तो कोई भी हेल्प हमें नहीं दिख रही है। यहाँ पे हम लोग बहुत सफ़र कर रहे हैं फिलहाल, इतना महंगा फ्लैट लेके भी बहुत सफ़र कर रहे हैं।
आप लोग महानगर पालिका में गए थे तो वहाँ से आपको क्या जवाब मिला?
वहाँ से वही जवाब मिल रहा है कि करेंगे करेंगे होगा। हमें आके कह रहे कि आपका पानी ही रोक लो। हाँ, क्या करेंगे हम लोग?
इधर पानी भरा रहता है, आपको कोई दिक्कत दिक्कत होती है?
बहुत गंदगी फैली हुई होती है और मच्छर वच्छर आते रहते हैं, फिर साइकिल से जाने को भी बहुत प्रॉब्लम होता है हमें।
आपको स्कूल आने जाने में दिक्कत होती है? आपका क्या नाम है?
जीत
आपको क्या लगता है इधर पानी में तो आपको मजा आता है कि क्या है?
मजा नहीं आता। इधर बाइक जाते समय कोई कोई गिर गया तो इसके लिए बस।
हमने यहाँ लोगों से बात किया, आपने कैमरे पर सुना किस तरह से लोग अपनी समस्या बता रहे हैं। इन पूरी ही सोसाइटी वालों को तकलीफ है, वहाँ जो लोग रहते हैं उनका पानी, उनका पानी का निस्तारण नहीं हो रहा। महानगर पालिका उनको नोटिस देकर ये बोल रही है आप अपने पानी का निस्तारण करो, तो क्या घर में पानी रखा जाए, ये सवाल अभी पैदा हुआ। गटर का पानी है, गटर में नहीं जाएगा तो जाएगा कहाँ? लेकिन गटर होनी चाहिए, गटर ही नहीं है, ड्रेनेज नहीं है। वहीं जो इस तरफ की सोसाइटी है उसके लोगों को आने जाने की दिक्कतें हो रही है, यहाँ मच्छर हो रहे हैं, वो हमने आपको वीडियो पे दिखाया है। तो कहने का मतलब vasaivirar महानगर पालिका क्षेत्र में लाखों करोड़ों रुपया टैक्स का वसूली किया जाता है, लेकिन एक बार बिल्डर जो है बिल्डिंग का प्लान बनाता है और उस प्लान में एम्यूनिटी देता है या नहीं देता है, लेकिन फिर भी उसके बावजूद उसको सीसी मिलती है, वो काम के पहले मिलती है काम को शुरू करने के लिए। लेकिन जब ओसी दी जाती है तब ये चीज़ों को सबका देखा जाता है कि क्या ओ सीसी के मुताबिक काम हुआ है, सीसी में पूरा प्लान होता है, सेंक्शन प्लान होता है। लेकिन यहाँ पर बिना सेंक्शन प्लान के यहाँ इस तरह से ओसीबी जारी कर दी जाती है और लोगों को इस तरह से सफ़र करना पड़ता है। बिल्डर बिल्डिंग बांध के निकल जाता है, लेकिन वहाँ रहने वाले जो टेनेंट है, घर मालिक है या भाड़ोत्री है, उनको इस तरह से सफ़र करना पड़ता है। यहाँ जैसे इन्होंने बताया काफ़ी बड़ी बस्ती है, चार से पाँच स्कूल है, कॉलेज है, तो हम समझ सकते हैं कि स्कूल और कॉलेज होने के बावजूद अगर वहाँ पर इस तरह से रास्ते की समस्या समस्या है, वहाँ पर गंदगी की समस्या है, तो हम आज भी हेल्थ इंडेक्स में कहाँ है ये सोचने की सोचने की बात है। इससे पहले के मेरे एक वीडियो में मैंने कहा था कि हर साल स्वच्छता का इंडेक्स, स्वच्छता का पूरे देश इंडिया लेवल पर स्वच्छता का एक कंपटीशन होता है और सरकार उसमें हेल्थ इंडेक्स जारी करती है, कौन सी सिटी कितने नंबर पर है स्वच्छता के मामले में। ये तो उसमें जो अधिकारी आते हैं, क्या उन अधिकारियों को ऐसे क्षेत्रों में महानगर पालिका के अधिकारी लाते हैं, यह एक सवाल बड़ा है। तो ये हमने आपको जो हकीकत थी यहाँ की दिखाई। अब यही कहना चाहेंगे कि इन लोगों ने जैसा कहा है कि अगर उनको आगे इनकी समस्या का समाधान नहीं निकला तो ये मोर्चा भी करेंगे, तो आने वाले दिनों में ये मामला और भी बढ़ सकता है। आज के लिए अभी के लिए इतना ही। vasai से नालासोपारा से यूसुफ अली।
SaifNewsLive को आर्थिक रूप से सहायता करने के लिए स्क्रीन पर दिखाई दे रहे गूगल पे बार कोड को स्कैन करें और हमें आर्थिक रूप से मजबूत करें। धन्यवाद। हमारे चैनल SaifNewsLive पर अपने व्यापार और सेवा से संबंधित विज्ञापन प्रसारण हेतु दिए गए मोबाइल नंबर पर संपर्क करें।